नमस्कार दोस्तों, मैं Pulkit mohan singla, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज हम इस विषय में बात करेंगे कि केतु अगर हमें इस जीवन में कुछ नहीं देता तो हम उस सेम चीज़ को इस जीवन में कैसे प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों केतु हमारी पास्ट लाइफ से कनेक्टेड होता है, ये वो ग्रह होता है जो हमें इस जीवन में डिप्राइव रखता है उन चीज़ों से जिन चीज़ों को हमने अपनी पास्ट लाइफ में खूब अच्छे से भोगा है। अगेन वो चीज़ें डिफरेंट हो सकती हैं डिपेंडिंग ऑन कि केतु की प्लेसमेंट कहाँ है आपकी कुंडली में। फॉर एग्जाम्पल अगर केतु आपके सेकंड हाउस में है, यानी कि पैसे के स्थान पे है, जिस घर में आपके गुरु उच्च के हो जाते हैं, आपके शुक्र अच्छे हो जाते हैं, जहाँ से आपको धन मिलता है, धन कुटुंब के क्षेत्र में भी माना जाता है कि यानी कि पारिवारिक धन, यानी कि पूरा परिवार, सुख समृद्धि। तो अगर केतु यहाँ आ जाते हैं तो अक्सर देखने को मिलता है कि उस इंसान का धन भी इफेक्ट होता है नेगेटिवली और परिवार से भी उसकी नहीं बनती या परिवार का सुख नहीं मिल पाता। इसी तरीके से चौथे स्थान में हो गया तो माता का सुख नहीं मिल पाता। पांचवें स्थान में हो गया तो आपकी एजुकेशन में डिस्टर्बेंसेस आती हैं, डिफ़िकल्टीज आती हैं, आपको बड़े होने में दिक्कतें आती हैं जब आप बढ़ रहे होते हो प्यूबर्टी से जवानी आगे, मतलब हर्डल्स ही हर्डल्स लाइफ में आती हैं, स्मूथ करियर नहीं होता, यहाँ तक कि करियर लॉस्ट भी हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। और आप फॉर एग्जांपल किसी से प्यार में पड़ गए अगर, तो वो इंसान आपको नहीं प्राप्त होता। इसी तरीके से केतु अगर आपके सातवें घर में आ गया, मैरिज लाइफ में आ गया, तो आपने अक्सर देखा होगा उन लोगों की कुंडलियां जिनके केतु सातवें में होता है उनकी आसानी से शादी नहीं होती, क्योंकि हर इंसान घबराता है ऐसे इंसान से शादी करने के लिए जिसका केतु सातवें में है, क्योंकि ऑटोमेटिकली मैरिज के विरुद्ध माना जाता है, मैरिज के अगेंस्ट माना जाता है और मैरिज लाइफ पे एक बहुत बड़ा खतरा माना जाता है। इसी तरीके से एट्थ हाउस में आ गया अगर केतु, तो हर तरीके की दुर्घटनाएं, एक्सीडेंट्स तक का भी योग बन जाता है। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो केतु क्रिएट करता है। फॉर एग्जांपल इलेवेंथ हाउस में आ गया, आपके व्यापार में आ गया, तो आप धंधा कर ही नहीं पाओगे, धंधे बदलते रहोगे, बदलते रहोगे, बदलते रहोगे, अर्निंग सोर्सेज बदलते रहोगे, पर स्थायी ढंग का सोर्स नहीं मिलेगा। तो यहाँ आपने क्या देखा कि डिफरेंट डिफरेंट प्लेसमेंट से हमने क्या देखा कि केतु जिस चीज़ का हमें फ़ायदा हो सकता है जिस घर से, उसी चीज़ से हमें डिप्राइव कर देता है। जैसे मैंने सेकंड हाउस का बोला, धन का, धन से डिप्राइव हो गए। इलेवेंथ का मैंने आपको बताया व्यापार, व्यापार से ही डिप्राइव हो गए। फिफ्थ का बताया किसी को चाहा वो ही नहीं मिला। यहाँ तक कि फिफ्थ का बच्चों से भी डिनोट होता है, बच्चे आसानी से ना हो पाना। तो हर तरीके से ये सब वो चीज़ें हैं जो आपको पास्ट लाइफ में मिल चुकी हैं, आपने खूब अच्छे से भोगी हैं, चाहे मैरिज है, चाहे पैसा है, चाहे घर है, हर चीज़। और अब इस लाइफ में वो उस चीज़ को रोक देता है कि नहीं, आपने पास्ट लाइफ में वो चीज़ ले ली है, अब इस लाइफ में आपको वो नहीं मिलेगी। तो क्या हमें उसको अपनी तकदीर मान के चुप हो जाना चाहिए कि भाई ये चीज़ हमारा फेट है, या हमें उसके लिए एफर्ट करनी चाहिए? जो सही चीज़ है वो ह्यूमन नेचर ऑटोमेटिकली करता है, वो है एफर्ट। हम एफर्ट करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं। मैरिज के लिए हो, वेल्थ के लिए हो, धंधे के लिए हो, बच्चों के लिए हो, फैमिली के लिए हो। और जब हमारा केतु बहुत ज़्यादा ही नेगेटिव होता है तो वो एफर्ट्स फेल हो जाते हैं। वाकई में वो हमें उस लाइफ में वो चीज़ नहीं मिलती, नहीं प्राप्त हो पाती जो हम इस लाइफ में चाह रहे हैं। वो हमें जिस भी पर्टिकुलर क्षेत्र में हम चाह रहे हैं, चाहे बिजनेस है, चाहे मनी है, चाहे बच्चे हैं, चाहे शादी है, चाहे प्यार है, वो हमें प्राप्त नहीं हो पाता। हम भटकते रहते हैं और कितनी ही हम कोशिश कर लें, कुछ ना कुछ रुकावटें आती रहती हैं। तो ये एक चीज़ बताता है कि केतु हाईली नेगेटिव है। अगर आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हो और काम बन जाते हैं तो केतु आपका इतना नेगेटिव नहीं है। उसने आपको डिप्राइव रखना चाहा पर फिर भी दे दिया। इसमें केतु को शुभ करने का बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो आपको सीखनी होगी। अगर आपने वो शुभ कर लिया केतु, तो जो आपको डिप्राइव रख रहा है वो ही आपको देना शुरू कर देगा। वो कहेगा कि पास्ट लाइफ में भी आपको ये सब चीज़ें मैंने दी थी और इस लाइफ में भी आपके शुभ कार्यों के कारण मैं आपको दे रहा हूँ। तो आपको वो कर्म करने होंगे जिससे आप मोक्ष के हकदार कहलाओ। आपको ऐसे सत्कर्म करने होंगे जब भी केतु आपके प्रबल होंगे। केतु के बिना मोक्ष भी नहीं मिलता, इस बात को ध्यान रखना। केतु चाहेंगे तो ही आपको मोक्ष प्राप्त होगा, अदरवाइज आप मोक्ष के भागीदार, हकदार जो कहते हैं, वो नहीं बन पाओगे। तो पहली चीज़ तो एनिमल्स को कभी भी तंग मत करो। कुत्ता, बिल्ली, चू, हर तरीके का जो भी जानवर है, सुअर है, मुर्गी है, बंदर है, पिजन्स है, मतलब जो जानवर आपको शहर में दिखाई देते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, उनको आप तंग ना करें। रही बात चूहे की, कॉकरोच की, छिपकली की, वो आपके घर में आ रहे हैं और उनसे आपके जीवन को खतरा है, तो आप अपनी सुरक्षा के लिए, ताकि आपको खतरा ना हो, आप जो एफर्ट्स करते हो कॉकरोच को मारने के, छिपकली को मारने के लिए, वो जाहिर है वो आप अपने बचाव में करते हो, क्योंकि आप ऐसा नहीं करोगे तो आपको ही नुकसान हो जाएगा, हेल्थ को, या आपकी मृत्यु हो जाएगी। तो वो वहाँ पे केतु का दोष नहीं लगता। केतु का दोष कब लगता है? जब आप किसी भी जानवर को सता रहे हो बिना किसी कारण, वो आपके घर में नहीं आया, आपको परेशान नहीं किया, आपकी कोई चीज़ नहीं काटी, आपको कुछ नहीं किया, जहाँ आपको मृत्यु का डर नहीं है। बाहर गली में कुत्ता घूम रहा है, आपको कोई डर नहीं है, पर जानबूझ के बहुत लोग कुत्ते को मारते हैं। पक्षी हैं, उड़ रहे हैं, आपको कोई डर नहीं है, तब भी आप उन पर पत्थर मार रहे हो या कुछ वो कर रहे हो, तो आपको ऑटोमेटिकली केतु नेगेटिव हो जाएंगे। और आप बिल्ली है, कुछ नहीं कह रही, बाहर जा रही है, अपने आपने उसको घेर दिया, उसका बच्चे को मार दिया, उसे मार दिया, ऑटोमेटिकली केतु नेगेटिव हो जाएँगे। सुअर है, बकरी है, मुर्गी है, तो आप जानबूझ के अगर किसी भी जानवर को सता रहे हो, तंग कर रहे हो, आप कोशिश कीजिए आपके हाथों से किसी भी जानवर की हत्या ना हो, हिंसा ना हो। दूसरी चीज़, केतु को शुभ करने के लिए आप केतु देवता का मंत्र का जाप भी कर सकते हैं, जो सबसे ज़्यादा फायदा देता है, सबसे ज़्यादा बेनिफिट देता है, सबसे ज़्यादा आपको ये समझ लीजिए शांति जो केतु की है वो खुद के द्वारा केतु का मंत्र करने से ही होगी। आप चाहे अगर केतु का मंत्र नहीं करना चाहते तो माँ दुर्गा की उपासना आप कीजिए, इससे भी केतु शांत होते हैं। माँ दुर्गा की भक्ति में लीन हो जाइए, आप देखेंगे कि जो भी केतु की पीड़ा है वो दूर होने लगेगी। इसके अलावा गणेश जी की अगर आप उपासना करते हैं तो भी केतु की पीड़ा दूर होने लगेगी। फिर आते ही है बात बृहस्पति देवता की उपासना। अगर आप गुरु देवता की उपासना करने लगते हैं तो भी केतु आपके ठीक होने लगते हैं। विष्णु जी की उपासना करते हैं तो भी आपके केतु ठीक होने लगते हैं। मंगल देवता की कृपा यानी कि हनुमान जी की उपासना करते हैं तो भी आपके केतु देवता ठीक होने लगते हैं। तो कितनी सारी रेमेडीज हैं केतु को ठीक करने की। इसके अलावा आप जितने भी स्ट्रे डॉग्स हैं, स्ट्रे कैट्स हैं, इनको डॉग फूड, कैट फूड खिलाइए, दूध पिलाइए, ऑटोमेटिकली केतु बेनिफिट देंगे। इसके अलावा कानों में सोना पहनिए, केतु बेनिफिट देंगे। चाहे आप पुरुष हैं चाहे महिला हैं, कानों में सोना ज़रूर पहनिए। इसके अलावा इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि आपने कोई ना कोई मंत्र जाप ज़रूर करना है और नॉनवेज से दूर रहना है। मंत्र जाप करेंगे, नॉनवेज से दूर रहेंगे तो ऑटोमेटिकली आप देखेंगे कि आपको केतु बेनिफिशियल साबित होंगे। और जो भी आपकी चीज़ों में रुकावट आ रही है उसके लिए मेहनत कीजिए। और जब आप केतु मंत्र करते हैं या दुर्गा माता का मंत्र करते हैं या हनुमान जी का मंत्र करते हैं तो उसके बाद अंत में अपने उस रुके हुए काम के विषय में ज़रूर प्रार्थना कीजिए ताकि वो काम आपको पूरा होता दिखे। विवादों से, झगड़ों से, लड़ाई से दूर रहिए। जब भी अगर आपका केतु नेगेटिव है और आप लड़ाई झगड़े में पड़ते हो, बेमतलब पड़ते हो, आप देखेंगे कि प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी, दिक्कतें बढ़ेंगी। तो केतु यही कहता है कि आप शांति से जीवन को बिताइए। बहुत लोग हैं पास्ट लाइफ में भी झगड़े कलेश में मौत हुई है और इस लाइफ में भी झगड़ा कलेश किए बगैर नहीं मानते। तो आप अपनी हिस्ट्री को रिपीट मत कीजिए, अपने जीवन को सुख सुविधाओं से, शांति से, अच्छे से बताइए, जीवन को बेहतर करने का प्रयास कीजिए ताकि आपके केतु देवता आपको अच्छे फल देते रहे। तो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आप इस बात पे गौर करेंगे और केतु देवता को प्रसन्न करने के ये उपाय ज़रूर करेंगे। बाकी आप हमारी धुनी घर में ज़रूर कीजिए, super platinum घर में जलाइए ताकि हर तरीके की negativity से आपको आज़ादी मिले और protection के लिए हमारा locket पहनिए। तो इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए। डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी धुनी के लिए, locket के लिए। मैं हूं आपका दोस्त Pulkit mohan singla।